मैं भारत को भारती अताकी मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उसकाम में लगा हूँ जैसे दूरी भुपड़ा बहुत अध्गुत है ऐसे ही एक बहुत अच्छी आउशद है स्वेंपाग्योर्ण उसका नाम होँ अध्गुत है अगर गले का खोई भी तरास हो गया है खासी होती है बार-बार खासी होती है सर्दी होती है बार-बार सर्दी होती है बच्चों को कई बार वो टॉंसिलाइटिस हो जाता है दर्द होता है टॉंसिंस का ये गले के सभी तरास की सबसे अच्छी और दूससे हैं और अधर में इसकते हैं यहादोड को अरण के लि 안내 और दूद में ले मैंने आपको का बार बार खांसी आती है, बार बार सर्थी होती है, बार बार जुकाम होता है ये सभी के लिए औशदी है हरद बच्चों को टॉंसिल की जितनी भी तक्रीफ हैं, उसकी सबसे अच्छी औशद हरद टॉंसिलाइटिस की तक्लीफ में भी आप गौकर के पास जाएंगे, वो तुरन कहेगा ओपरेशन कराओ, बच्चों के टॉंसिल काटके निकालो, कभी मत कराना उनको थोड़े गिन हरद दे देंगे, हमेशा के लिए टॉंसिल की तक्लीफ खत्म होगे और ज्यादा टॉंसिल की तक्लीफ है तुछ बच्चों को, तो सूखी हरद जो होती है, पाउडर के रूप में, उसको सीधे गले में डाल दीजे अंदर, चमच में हरद भरिए, गले के अंदर तक चमच ले जाईए और छोड़ दीए, बस, पास साथ मिनट में, लार के अपने आप नीचे उतर जाएगी, और हफ्ते में दो बार भी आपने अगसा किया, तो हमेशा चलिए टॉंसिल की तक्लीफ बच्चों की खत्र होती है, यही हरद रक्त का भी शोधन करती है, निये में तुरूप से हरद का दूद आप पीते रहे, या बच्चों को हरद का प्लाते रहे, तो रर्त में कभी भी कोई दोश नहीं आता, ररत में और कोई विकार नहीं आता, तो ररक्त विकार नहीं तो शरीर में कोई रोग नहीं आता, आसना, और हरद anti-viral है, anti-baris, anti-pipes therapy है, anti-inflammatory है, पांच गुरूव एकसाथ तुर्भत में है, कहीं चोट लग ग जुरूरत नहीं कुई Antisaptic cream लगाने की जोर्ट और जिनके शरीर में इस बात को शरी मोथ अजने शरीर को रंग साफ करना का मैं आपको ऐसा लगता है कि आपको करें थोड़ा अध्या है थोड़ा प्लेक थोड़ा काला है आप थोड़ा कोरा होना साफ करना चाहते हैं तो हरक और यह दून से अच्छी कोरी वस्तू पूरी दुनिया में जिनको रंग अच्छा करना है अफने शरील का नियमित रूप से अधुनिया में जो काम कभी भी फेर नभी नहीं कर सकती वो हरत किसी कितने ले आधा चंमज लियमेतृप से लेना पड़ेगा जादा दिन पर लेना पड़ सी लंवी तो कुछ नहीं करती मैथने लंवी को लगाके देखा एक बशी को चार साल बिगडड़ दिगाथ वो बशी अभी भी काली थी काली इसलिए ये फेरल लबली तो कुछ भी नहीं करते हैं ये बगवास है और टीवी में भोगस जाहिए रहा है और महेंगी इतनी आती है फेरल लबली 25 ग्राम 40 रुपई की है तो हिसाब निकालेंगे तो लगती है इन सब लोगों को मेरी मिंती है कि हड़द लगाएं हडद लगाके आप बाहर मिकलिए कभी भी तवचा में जलब नहीं होगी संबर्न कभी भी नहीं होगा सन स्ट्रोक कभी नहीं है और ऐसे लोग जिनकों जीवन में भ्रमचरे का पालन करना है अपने शरीर की शक् अच्छे से सुरक्षित रख सकी है और इसी हड़द का अध्वुत उप्योग है दुनिया की सबसे खतरनाग भी मारी जो किसी ऑश्र से ठीक नहीं होती है वो हड़द से ठीक होती है और उसका नाम है कैंसर आप माहिटी है आपको हड़द अमेरिका में पेटेंट करा लिए अमेरिका सरकार में हड़द पर 30 पेटेंट लिए और यह सारे पेटेंट कैंसर ट्रीट्मेंट के लिए हड़द का उपयोग कैंसर में होता है अब कौन सी हड़द का उपयोग होता है हड़द आपके घर में जो काम आती है वो सूखी हड़द है पाउंडर के रूप में एक तो रस कैंसर के रूप में काम आता है, कैंसर के किसी भी बरीच को जिसको गले का कैंसर है, पोट का कैंसर है, आहारमली का कैंसर है, ऐसे किसी भी कैंसर के बरीच को हड़त का रस मत मिला के देंगे, तो कैंसर में बहुत तेज काम करते हैं, अभी तक जितनी रिसर्च होई है द नहीं है पाकिस्तानी भंगलादेश में नहीं भारत की हड़त करूंस कि अकि notar मुले और घर में कोई कैंसर का मरीज सो- खार अफिकाल के थोड़ा मत मिला कि उसको नेमित रूप से पिला आप wheat 노 शेन तो हड़ огрme जोड मिला के खाकमी मिला के उसको टे जए इस